नाउ उस एग्जाम्पल में देखेंगे बेसिक टाइप्स कौन कौन से हैं typescript में। अब जब मैं typescript बोलता हूँ तो जावास्क्रिप्ट और typescript में यहाँ पे एक डिफरेंस निकल के आता है कि जावास्क्रिप्ट में जो भी आप वेरिएबल्स क्रिएट करते हो, फॉर एग्जांपल मैंने अब एक वेरिएबल क्रिएट किया, मैंने इसको कहा my age, okay. So my age में मैंने यहाँ पे एक वैल्यू इंसर्ट किया, मैंने कहा ट्वेल्व, ये माई एज है। मैं आगे गया, मैंने इस माई एज में अपना नेम इंसर्ट कर दिया। सो नेम इंसर्ट करने के लिए मैंने एक स्ट्रिंग लिटरल क्रिएट किया और यहाँ पे मैंने उसको असाइन कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर क्या आता है, type string is not assignable to the type of number. इसका मतलब ये है कि जब मैंने वेरिएबल क्रिएट किया typescript में और इस वेरिएबल मैंने एक नंबर असाइन किया, तो इस वेरिएबल का एक टाइप यहाँ पे क्लियर हो गया कि ये जो वेरिएबल है ये सिर्फ नंबर जो है होल्ड कर सकता है, ठीक है। जब मैंने माई एज में एक स्ट्रिंग इंसर्ट किया तो ये क्या है, एक स्ट्रिंग है। सो ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स क्या होता है, एक स्ट्रिंग होता है। तो यहाँ पे जब मैंने एक स्ट्रिंग इंसर्ट किया तो मेरे को typescript बता रहा है कि जो माई एज है ये तो नंबर टाइप का है, आप इसमें स्ट्रिंग असाइन नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा होता है। लेकिन अगर मैं जे एस की बात करूँ, मैं ए डॉट जे एस में गया, मैं जावास्क्रिप्ट यूज़ कर रहा हूँ। अब, अब मैंने जावास्क्रिप्ट में क्या कहा, मैंने यहाँ पर कहा my age is equals to, मैंने कहा ट्वेल्व, और इसके बाद अगर मैं यहाँ पे कहता हूँ my age is equals to, मैंने इस पर डाल दिया अपना नेम, तो यहाँ पर देखोगे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रहा। तो अगर ये मेरे को इस टाइम पे प्रॉब्लम नहीं देगा कोड करते टाइम, तो ये मेरे को बाद में प्रॉब्लम देगा, कब, जब मैं कोड को रन करूँगा, ओके। तो मैंने यहाँ पे क्या किया था, माई एज में मैंने ट्वेल्व असाइन किया था। अब मैं लास्ट में आगे जाऊँगा और आगे मैंने यहाँ पे एक फॉर लूप लगा दिया, मैंने माई एज पे ही मैंने फॉर लूप लगाया। तो मैंने यहाँ पर कहा माई एज, माई एज, मैंने एक वेरिएबल क्रिएट नहीं किया, या फिर मैंने यहाँ पर लिखा इंट, सॉरी, अब यहाँ पे मैंने एक और वेरिएबल क्रिएट किया, let I is equals to zero, मुझे इटरेट करना है, पर इटरेट कब तक करना है, जितना मेरा एज है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कहूँगा I is less than और equal to my age, okay, my age, और यहाँ पे मैंने कहा आई प्लस प्लस, एक कोड ब्लॉक बनाया ये। अब देखो यहाँ पे मेरे को प्रॉब्लम देखने मिलेगा। प्रॉब्लम क्या होगा यहाँ पे, हाँ तो प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे कि जो माई एज है, मुझे लग रहा था ये तो नंबर है तो मैं इस पर माई एज में मैंने ट्रेड कर लिया, लेकिन यहाँ पे क्या था, मैंने माई एज में स्ट्रिंग असाइन कर दी, तो यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं इसी कोड को अगर यहाँ से कट करूँ और typescript में मैं इसका यूज़ करूँगा तो आप यहाँ पे देखोगे मेरे को प्रॉपर यहाँ पे रिजल्ट मिलेगा, मुझे प्रॉपर वार्निंग्स मिलेंगी कि भैया ये तो नंबर है, इसमें स्ट्रिंग क्यों असाइन कर रहे हो। मेरे को जब यहाँ पे प्रॉब्लम मिल गई तो यहाँ पे प्रॉब्लम मिल, दिक्कत होगी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे typescript का क्या फ़ायदा है, यहाँ पे हर एक वेरिएबल का एक टाइप होता है जिसका फ़ायदा मैंने आपको बताया क्या यहाँ पे उसका मुझे बेनिफिट मिलता है। आगे और भी चीज़ें हैं, और भी ज़्यादा बेनिफिट्स हैं इसके, देखेंगे धीरे धीरे, बट यहाँ पे बेसिक ये है कि हर एक वेरिएबल का एक टाइप होता है। तो जैसे ही मैंने इस वेरिएबल में एक वैल्यू इंसर्ट किया तो वो वैल्यू जिस टाइप का होगा उस टाइप का ये जो वेरिएबल है वो हो जाएगा। जैसे अभी देखोगे अगर मैं इसमें माउस ओवर करता हूँ तो इसमें क्या है, टाइप ऑफ नंबर है।
इसमें मैंने कोई भी वैल्यू इंसर्ट नहीं किया, तो इस टाइम पे इसका टाइप क्या है, टाइप ऑफ एनी, मतलब आप कोई भी नंबर, कोई भी वैल्यू कुछ भी असाइन कर सकते हो इस वेरिएबल में, उससे कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ पे एक्सप्लिसिटली असाइनमेंट देते हो, कोई वैल्यू दे देते हो, तो इसका जो टाइप है वो डिफाइन हो जाता है। तो अब ये टाइप ऑफ नंबर हो गया। अगर मैं इसको यहाँ से रिमूव करूँ, मैंने यहाँ पे एक स्ट्रिंग असाइन किया, तो अब इसका टाइप जो है वो स्ट्रिंग हो गया। यहाँ पे मैंने ट्रू असाइन किया तो इसका टाइप क्या हो गया, बूलियन हो गया, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ, उसमें मैंने एरे क्रिएट करके असाइन किया तो उसका टाइप क्या हो गया, एनी ऑफ एरे, ठीक है। अब मैं इसमें क्या करता हूँ, ट्वेल्व और यहाँ पे मैंने फिफ्टी सिक्स यहाँ पे इंसर्ट किया, ट्वेल्व कॉमा फिफ्टी सिक्स, तो अब इसका टाइप क्या है, टाइप है इसका एरे ऑफ नंबर्स। तो आप देख पा रहे होंगे इसका मैंने टाइप यहाँ पे चेंज किया, परफेक्ट है। तो अब मैं यहाँ पे जो माई एज है, माई एज में मैं कोई नंबर असाइन नहीं कर सकता क्योंकि ये एक एरे के लिए बनाया गया है, तो इसका टाइप क्या है, एरे है, परफेक्ट। तो चलिए देख लेते हैं बेसिक कौन कौन से यहाँ पे टाइप्स होते हैं। मैंने एक वेरिएबल क्रिएट किया लेट, मैंने एक लेट क्रिएट किया, मैंने कहा लेट ए, इसका टाइप नंबर है, तो मैं इसको एक्सप्लिसिटली बता सकता हूँ कि ये जो ए है इसका टाइप क्या है, नंबर होना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया। लेकिन यहाँ पे देखेंगे कोई स्कोप, कोई ब्लॉक नहीं है, तो मैं यहाँ पे लेट यूज़ ना करूँ, मैं यहाँ पे वेयर करूँ, क्योंकि यहाँ पे कोई मैंने ब्लॉक क्रिएट नहीं किया। जब आप ब्लॉक क्रिएट करते हो उसके अंदर आप लेट यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अब मैंने यहाँ पे क्या बताया, जो वेरिएबल ए है ये एक नंबर टाइप का है, मतलब इसमें मैं केवल नंबर असाइन कर सकता हूँ अब, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे बताया कि ए इज इक्वल टू, मैंने कहा ट्रू। तो अब यहाँ पे प्रॉब्लम आया क्यों, क्योंकि आपने स्टार्टिंग में बताया है कि जो वेरिएबल है ये नंबर के लिए बनाया गया है, तो इसका टाइप क्या है, नंबर, बट आप क्या कर रहे हैं इसमें बूलियन इंसर्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पे प्रॉब्लम आएगा कि type boolean is not assignable to the number, perfect. तो ये तो हो गया नंबर टाइप कैसे क्रिएट किया ना। दूसरा वेरिएबल क्रिएट करते हैं B, where B type of boolean. तो मैंने यहाँ पे बताया कि ये जो वेरिएबल है बी, ये बूलियन टाइप का है, इसमें सिर्फ आप ट्रू और फॉल्स यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो। ना एक और वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं, मैंने कहा सी ऑफ टाइप स्ट्रिंग, तो आप इसमें सिर्फ स्ट्रिंग इंसर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या प्रॉब्लम दे रहा है कि can not redeclare block scoped B, B was also declared, मतलब दूसरा file A dot T S है वहाँ पे ये डिक्लेयर्ड है, तो उसको लेके ये प्रॉब्लम दे रहा है, उसको कोई फर्क नहीं, उसको मैं बंद कर देता हूँ। तो ये मैंने उसको यहाँ से क्लोज कर दिया, ठीक है। तो अभी कोई दिक्कत नहीं है ना। ये हो गए तीन टाइप और देख लेते हैं। तो इसके बाद है मैंने कहा डी ऑफ टाइप एरे, तो मैं करली ब्रैकेट, हाँ सॉरी स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ करके बताता हूँ कि इसका जो टाइप है वो क्या होना चाहिए, एरे होना चाहिए। पर मैंने अभी ये नहीं बताया कि किस टाइप का एरे है, इसमें कौन कौन सी वैल्यूज़ हो सकती है इस एरे में। तो यहाँ पे मैं वेरिएबल डी क्रिएट कर लेता हूँ, मैंने कहा नंबर एरे है ये, तो मैं नंबर यूज़ करूँगा, टाइप नंबर, और मैंने कहा एरे। तो ये जो डी है, सॉरी डी नहीं, यहाँ पे मैं ई कर देता हूँ। तो अभी जो वेरिएबल ई है ये सिर्फ नंबर एरे के लिए बनाया है। अब अगर आप और क्रिएट करना चाहते हो, मैंने यहाँ पे कहा एफ, यहाँ पे मैंने कहा ये स्ट्रिंग एरे के लिए है, ठीक है। सो ये हो गया स्ट्रिंग एरे के लिए। इसके बाद मैंने यहाँ पे कहा एक और मुझे क्रिएट करना है जिसमें सिर्फ बूलियन वैल्यू रखना चाहता हूँ, तो ये हो गया मेरा बूलियन वैल्यूज़ के लिए।
बूलियन वैल्यूज़ के लिए, तो इसमें मैं सिर्फ बूलियन वैल्यूज़ ही इंसर्ट कर सकता हूँ। ओके, तो एफ में क्या है, सिर्फ स्ट्रिंग एरे असाइन कर सकता हूँ मैं। तो अगर मैंने एफ में एक वैल्यू यहाँ पे एक एरे इंसर्ट किया, इसमें मैंने कहा वी, ये एक स्ट्रिंग है, इसमें मैंने कहा आई, तो ये भी दो स्ट्रिंग मैंने असाइन की, तो ये क्या है, स्ट्रिंग एरे, तो स्ट्रिंग एरे है, सही है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे सिर्फ एक नंबर इंसर्ट करता हूँ तो यहाँ पे मेरे को एक प्रॉब्लम मिलेगा। प्रॉब्लम क्या है कि type number is not assignable to the string, ठीक है। तो ये जो आपने एरे एफ इंसर्ट किया, एफ क्रिएट किया, वो एक स्ट्रिंग एरे के लिए क्रिएट किया, तो आप इसमें एक नंबर वैल्यू इंसर्ट नहीं कर सकते। तो ये एक सिंपल सा एरर था। तो ये मैंने यहाँ पे टाइप डिफाइन किया, इस तरह से आप यहाँ पे टाइप डिफाइन कर सकते हो कि कौन सा वेरिएबल किस टाइप का है, और आप फ्यूचर में केवल उसी टाइप की वैल्यूज़ को यहाँ पे इंसर्ट कर पाओगे। इससे जो कंपाइलेशन एरर्स हैं वो आपको मिल जाती हैं और रन टाइम पे कोई भी एरर यहाँ पे आपको देखने नहीं मिलती है। ओके, तो आप देखना चाहते हैं ब्रीफ में कौन कौन से टाइप्स होते हैं यहाँ पे, तो आप जाएंगे सिंपली गूगल पे लिखेंगे typescript lang dot org और यहाँ पे आके आप क्लिक करेंगे हैंडबुक पे। हैंडबुक पे जाने के बाद आपको जाना है बेसिक टाइप्स पे और यहाँ पर आपको मिल जाएंगे बेसिक टाइप्स। तो आप देखेंगे बूलियन है यहाँ पे, तो ये इन्होंने बूलियन बना के दिखाया है। नंबर है तो ये नंबर स्ट्रिंग है। इसके बाद है एरेज, मैंने बताया आपको एरे क्रिएट करते हैं। एक लिस्ट है यहाँ पे, तो आपने एक एरे ऑफ नंबर बताया। तो ये एक दूसरा तरीका है कैसे आप इसको डिफाइन कर सकते हैं। एरे लिख के भी आप बता सकते हैं कि एक एरे है, या फिर आप आ, स्क्वायर ब्रैकेट से भी बता सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे टपल है। टपल मतलब कि क्या आप बता सकते हो, मतलब एक एरे में केवल दो ही एलिमेंट होने वाले हैं और दोनों एलिमेंट का अलग अलग टाइप है, तो ये आप बता सकते हैं। जैसे कि आपको फ़ोन नंबर इंसर्ट करना, तो फ़ोन नंबर में एक टपल बनाएंगे हम, उसका जो पहला वैल्यू वो स्ट्रिंग होगा, दूसरा वैल्यू एक नंबर होगा। तो इस तरह से आप बता सकते हो। तो जब आप एरे में इंसर्ट करोगे तो यहाँ पर आप देखो जो पहला जो एलिमेंट है वो एक स्ट्रिंग ही होना चाहिए, दूसरा टेन है क्योंकि यहाँ पर आपने बताया कि स्ट्रिंग और नंबर। लेकिन अगर आप पहले नंबर पास करोगे बाद में स्ट्रिंग पास करोगे तो एरर आएगा। क्या एरर आएगा कि type number is not assignable to the string और string is not assignable to number. मतलब ये जो नंबर है ये इस स्ट्रिंग को नहीं दे सकते और ये जो स्ट्रिंग है ये इस नंबर को नहीं दे सकते। सिंपल है, ठीक है। इसके और भी फ़ायदे हैं, क्या फ़ायदे हैं आगे हम देखेंगे टाइप डिफाइन करने के क्या और भी फ़ायदे हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आप टाइप डिफाइन करते हैं तो आपको यहाँ पर सजेशंस मिलने लगते हैं जो आपके डेवलपमेंट को काफ़ी फास्ट कर देता है, ठीक है। यहाँ पे और भी टाइप है, आप यहाँ पे आके देखो अननोन मतलब कि any type, any void, null, undefined, never, object, ठीक है। तो यहाँ पे अलग अलग टाइप्स हैं, आप यहाँ पे आके उसको डिटेल में देख सकते हैं। हम इस छोटे से वीडियो में सारी चीज़ें कवर नहीं कर सकते, तो आदत डाली डॉक्यूमेंटेशन पढ़ने की, जितना ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन पढ़ोगे उतना ज़्यादा आप सीख पाओगे।